हालो दोस्तों मेरा नाम चंजर शेकर है और आज के वीडियो में हम बार करेंगे EU Blue Card EU Blue Card यानी European Union Blue Card EU Blue Card का मकसद है Highly Skilled Professionals को European Union की तरफ आकर शित करना EU Blue Card 2012 से Issue हो रहे है इन फैक सन 2018 में जर्मिनी में टोटल 27,241 Blue Card Issues होए थे उन में से 7556 इंडियन को मिले देट मेंस अबाओ 27% इसका लब यह है कि Indians अलड़ी Blue Card का फाइदा उठा रहे हैं अभी जो EU Blue Card है यह इशू होने हैं इंजीनियर्स को, सौफ़ेर प्रोफेशनल्स को, डॉक्टर्स को, ग्रेजुएट नर्सिस को, साइंटिस्ट को, मैथेमेटिशियन को इसके लिए सबसे जरूरी है कि आपके पास कम से कम एक ग्रेजुएट डिगरी होनी चाहिए और वो ग्रेजुएट डिगरी उस कंट्री की ग्रेजुएशन के एक्क्यूलेंट होनी चाहिए जहां पर आप EU Blue Card के लिए एप्लाई कर रहे हैं EU Blue Card के लिए आप किसी भी EU कंट्री में अप्लाई कर सकते हैं सिरफ दो कंट्रीज हैं जो EU में हैं लेकिन EU Blue Card इशू नहीं करती उन मेंसे एक कंट्री है आईलैंड दूसरी है डेन्मार्क यहां पर आप EU Blue Card नहीं शू कर सकते हैं और EU Blue Card या तो आप अप उस कंट्री में का सकते हैं या आप उसकी एमसी में इंडिया में का सकते हैं आप जिस भी गंट्री में हैं वहां से आप एप्लाई का सकते हैं EU Blue Card के लिए जरूरी है कि आपका एक साथ का कॉंट्राइक्ट हो कम से कम और एक minimum salary आपको मिलनी चाहिए, यह अलग-अलग countries में अलग-अलग है, मैं यहाँ पे आपके साथ share करूँ है कुछ countries का data, पर एक्जामपल पोलेंड में यह कम सिकम 21,000 euros per annum होनी चाहिए, हंगरी में 17,000 per annum होनी चाहिए, आस्ट्रिया में 63,672 euros per annum होनी चाहिए, जर्मनी मे यह range करती है 45,000, 252,000 euros per annum, निदरलेंड में थोड़ी सी high है, यह है 70,022, अब EU Blue Card का फाइदा यह है कि इसके बाद आप PR के लिए भी apply कर सकते हैं, आपकी family, आपके बच्चे EU Blue Card में आपको join कर सकते हैं, और इसमें बहुत सारे professions हैं जो EU Blue Card के लिए eligible होते हैं, यह नहीं आ अगला country का अगला क्राइटीरिया है, आप उनकी अगर immigration website पे जाएंगे तो आप वो criteria देख सकते हैं, और इसके अलावा देखे, बैने European Commission है, जो उसकी official website है EU Blue Card के लिए, उसमें jobs, देखे, करीब 28,00,000 jobs हैं, जो उस सर्च में दिखा रहे हैं, that means there are a lot of jobs which are available for highly skilled professionals in EU, तो अग अगर आप European Union में settled होने का plan बना रहे हैं, या वहां पे काम करने जाना चाहते हैं, तो EU Blue Card आपके लिए एक अच्छा option हो सकता है, मैं आगे चलके country wise वीडियो बनाऊँगा कि जर्मनी का EU Blue Card कैसे मिल सकता है, या पोलिंग का कैसे मिल सकता है, मैं आपसे request करूँगा कि आप मे